नमस्कार मैं जहांगिर आलम आप देखने कॉल फिल्मीरर हरपल आपके साथ कहते हैं जब उपरवाला किसे से कुछ छीनता है तो उसके बदले में उसे बहुत कुछ दे भी देता है दुसरी का हाथ या भी है कि उपरवाला तुख उसी को देता है जिसमें सहन करने की छमता होती है इन दोनों का हाथों को धन्बाद चिला की बल्यापूर निमाशी रेखा मिश्रा चरितात करती है देखा ने सडक हाथ से में अपना एक पैर गमा दिया है लेकिन उसके होंसले और कुछ कर गुजरने का जज़बा बादस्तूर कायम रहा रेखा एसे सलेंटी महिलत पॉलेज धनबाद में असनातक की छात्रा है वे दो बहनों वह एक भाई में सबसी बड़ी है उसके पिता किशन मिश्रा की सक है रेखा नित्य छेतर में अपना केरियर बनाना चाहती है इसके लिए हुआ कापी महनत भी करती है अलाकि रेखा ने कहीं से नित्य का परशिचन नहीं लिया है फिर भी उसके नित्य का शांदार प्रस्पति देख लोग दाप देना नहीं बुलते हैं सबसे पहले मैंने शिक्स मन्त पहले की मेरा भाय और फ्रेंड्स लोग बोले थे कि यूटूब बेर डांस डालो जो कि मेरा ड्रीम था आलवेज कि मैं डांस नेडिया डांस जैसे मंच पे जाओं तो सर पहले मैं मुझे नहीं पता था कि कैसे पहुचना है वहां तक पस मेली जैसे मैंने सबसे पहले से यूटूब में जैसे डांस डाली सामी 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 स्वांग पर सबसे पहला मेरा डांस था जो कि मैंने अपना वन लेक डांसर यूटूब चैनल पर डाली हूं दैंसर वाइरल होते गया मेरा डांसर मैंने एक सौर्स डाला था साम के टाइम त बहुत आती है सर एक पैर में मतलब सर यहां मतलब डांस करना मतलब सब बहुत बड़ी बात है और सब बहुत दर्द देती है सब पैर लेकिन फिर भी सर करते रहती हो अपना डांस प्रैक्टिस भी करती हूं मैं अपना घर में यूटूब और सर वैसे टेलीविजन के सहारे मे सर डांस वगरा देखती हूं और उसी से सर सीखती भी हूं अमें क्या परशानी आती है सर वो रोबोटिक पैसा बहुत महेंगी आती है 50 लैक के करीब आती है सो सर इतना पैसा तो नहीं है कि बहुत लोगेश फैमिली से बिलॉंग करती है तो यह घटना कैसे है जिसा सर यह सर यही मांग करती हूं कि वो लोग जित्ता मतब खुद से हो सके मेरा है मदद करें ताकि मैं अपना द्रीम तब कहां सकूं और सर रोबोटिक पैर की मुझे बहुत जरुरत है सुगों लगा दे जिसरा है मेरा यूटूब चैनल का नाम वाल लेक डांसर है और इंस्टाग् चैनल में मेरा एटेज है वालेक डांसर ब्लॉग भी वालेक डांसर चैनल में सुभों भी जादा से जादा देखे और सेर करें ताकि मेरा हिल्प हो सके और मैं अपना डीम तब पहुंच सकूं